तो गाइस स्वागत है आप सबका आज की इस वीडियो में, जहां पर ये वीडियो होने वाली है हमारी Q&A वीडियो। मैंने कम्युनिटी टैब में पोस्ट डाली थी जहां पर आप लोगों ने यहां पर काफ़ी सारे कमेंट्स करे, काफ़ी सारे तो नहीं बोलूँगा लेकिन कमेंट्स वहां पर करे थे, जिनको मैंने कुछ कुछ कमेंट्स को यहाँ पर पिक कराए, तो उन्हीं का यहाँ पर मैं आंसर करने वाला हूँ इस वीडियो के अंदर। तो वीडियो को आप लास्ट तक जरूर देखना, क्योंकि आपका कमेंट, आपका नेम, आपका क्वेश्चन फीचर है इस वीडियो के अंदर। तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखना और लाइक जरूर कर देना। तो गाइस फिर चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो सबसे पहले क्वेश्चन की बात करें तो यहाँ पर पूछा है ऑफिशियल तपन ने, जहाँ पर इन्होंने यहाँ पर कुछ मतलब रेसलर्स के नेम दिए हैं, जहाँ पर इन्होंने बोला है सिलेक्ट वन रेसलर, जहाँ पर है Roman Reigns, AJ Styles, Seth Rollins, Daniel Bryan, Drew McIntyre, Adam Cole, Finn Balor, साथ ही जॉनी गार्गेनो। तो इनमें से अगर किसी एक को पिक करना तो यहाँ पर मैं एजे स्टाइल्स को चूज करूंगा। अगला यहाँ पर क्वेश्चन है जो कि है तेजस का, जहाँ पर इन्होंने एक रैपिड फायर क्वेश्चन पूछा है। इन्होंने यहाँ पर पूछा है हील रॉलिंस और फेस रॉलिंस, तो यहाँ पर बिल्कुल हील रॉलिंस, हील रोमन और साथ ही फेस रोमन, तो यहाँ पर heel Roman, heel AJ Styles और फेस एजे, तो यहाँ पर मैं हील एजे को ही पिक करूंगा। और हील ड्रू और साथ ही फेस ड्रू, तो यहाँ पर मैं फेस ड्रू मैकिंटायर को पिक करूंगा, क्योंकि उसी फेस में ही हमने रह के उनको देखा कि कितने कमाल के वो सुपरस्टार हैं। अगला क्वेश्चन है यहाँ पर रेसलिंग एट्रीब्यूशन का, जहाँ पर इन्होंने पूछा फील्ड का अपोनेंट आफ्टर रसलमेनिया। तो इसको कह सकते हैं अभी प्रिडिक्ट कर पाना काफ़ी कह सकते हैं जल्दी हो जाए कि रसलमेनिया के बाद उनका अपोनेंट कौन होगा, लेकिन फिर भी अगर किसी एक को मुझे चूज़ करना है तो यहाँ पर मैं ड्रू मैकिंटायर को चूज़ करूँगा, जिनके साथ मैं ब्रे वाइट की फ्यूड देखना चाहता हूँ। और उसके बाद देखेंगे रसलमेनिया के बाद क्या होता है कि ड्रू मैकिंटायर WWE चैंपियन रहते हैं या फिर ऐसे ही रहते हैं, लेकिन ड्रू मैकिंटायर के साथ एक मैं फ्यूड ज़रूर से देखना चाहता हूँ फील्ड की। अगला क्वेश्चन है यहाँ पर सार्थक का, जहाँ पर इन्होंने काफ़ी सारे मैचेस यहाँ पर दिए हैं और लिखा है who will win. तो यहाँ पर फील्ड वर्सेस डीमन बैलर, तो यहाँ पर मैं फील्ड को चूज़ करूँगा। वॉल्टर वर्सेस Brock Lesnar, तो यहाँ पर Brock Lesnar. Roman Reigns और the fiend, तो यहाँ पर अगर देखो स्ट्रीक अगर नहीं टूटी होती तो मतलब मैं फील्ड को मतलब चूज़ कर लेता, लेकिन अभी क्योंकि मामला कुछ मतलब अलग ही है तो यहाँ पर मैं Roman Reigns को चूज़ करूँगा। कैरियन क्रॉस और साथ ही रैंडी ऑर्टन, तो यहाँ पर मैं कैरियन क्रॉस को चूज़ करूँगा। मुझे पता है रैंडी ऑर्टन को करना चाहिए, लेकिन मैं कैरियन क्रॉस को चूज़ करूँगा। Brock Lesnar और कीथ ली, तो यहाँ पर मैं Brock Lesnar को चूज़ करूँगा। अगला क्वेश्चन है यहाँ पर मोहम्मद अत्ता का, जहाँ पर इन्होंने पूछा भाई आपको क्या लगता है कि Roman Reigns कब तक चैंपियन रहेंगे? तो भाई मुझे ऐसा लगता है कि वो रसलमेनिया तक ही चैंपियन रहने वाले हैं, और रसलमेनिया में मुझे पता नहीं क्यों लग रहा है कि शायद यहाँ पर टाइटल चेंज हो सकता है, क्योंकि अब यहाँ पर WWE ने ट्रिपल थ्रेट मैच करा दिया, तो काफ़ी ज़्यादा चांस बनना है कि इस मैच में Roman Reigns अपने टाइटल को हार सकते हैं और उनको पिन भी नहीं होना पड़ेगा और WWE यहाँ पर उनसे टाइटल ले लेगी। तो मुझे यहाँ पर रसलमेनिया तक का चांस लग रहा है। अगला क्वेश्चन है जो कि है यहाँ पर यूसुफ का, जहाँ पर इन्होंने पूछा है भाई रसलमेनिया में दो मेन इवेंट्स होने वाले हैं, तो क्या एक मेन इवेंट यहाँ पर वुमेन्स का हो सकता है?
तो वुमेंस डिवीजन की वैसे भी हम बात करें इस टाइम पे हालत जो काफ़ी ज़्यादा ख़राब चल रही है और मुझे ऐसा कोई मैच लगता नहीं है जो कि रेसलमेनिया के मेन इवेंट को यहाँ पर वुमेंस डिवीजन कर सकती है। कुछ टाइम पहले ऐसा लग रहा था कि साशा बैंक्स बियंका बेलर का जो मैच है काफ़ी बड़ा मैच हो सकता है और WWE उस मैच को मेन इवेंट के अंदर डाल सकते हैं, लेकिन उसकी जो स्टोरी का जो बिल्डअप है ना इनकी फ्यूड का, वो मुझे कुछ यहाँ पर खास लगा नहीं है, तो इनकी फ्यूड में वैसे ही मज़ा नहीं आ रहा। हो सकता है मैच हमें देखने मिल जाए, लेकिन इस मैच को लेकर जो पहले एक्साइटमेंट थी ना उतनी WWE ने कह सकते हैं इनकी फ्यूड में बिल्डअप यहाँ पर कर नहीं पाया। तो मुझे यहाँ पर लगता नहीं है, मुझे लग रहा है जो मेन इवेंट होने वाले हैं दो नाइट्स के वो WWE चैंपियनशिप और साथ ही यूनिवर्सल चैंपियनशिप के मैचेस के होंगे। बाकी मुझे कुछ ऐसा लगता है WWE अगर कुछ अच्छी इनकी फ्यूड दिखाती वुमेन्स डिवीजन में तो थोड़ा चांस यहाँ पर बन सकता था। अगला क्वेश्चन है यहाँ पर मर्च मेनिया का, जहाँ पर इन्होंने पूछा कोई सीरीज शुरू करो ना WWE से रिलेटेड। तो भाई इसके बारे में बिल्कुल यहाँ पर मैंने सोचा, मैं भी चाहता हूँ कोई सीरीज़ को स्टार्ट करना, क्योंकि न्यूज़ रूमर्स अपडेट्स ये सारी चीज़ें तो चलती रहती हैं, लेकिन सीरीज़ भी यहाँ पर मैं चैनल के ऊपर बनाना चाहता हूँ। तो आप लोग मुझे सजेस्ट करो कि किस टाइप की सीरीज़ मुझे यहाँ पर लेके आनी चाहिए। मेरा भी मन है यहाँ पर कोई सीरीज़ को लेके आने का, तो आप लोग मुझे बताओ कमेंट्स में कि किस टाइप की यहाँ पर मैं सीरीज़ लेके आऊँ, तो उसी के अकॉर्डिंग फिर मैं शायद फ्यूचर में सीरीज़ को भी यहाँ पर स्टार्ट करूँ। अगला क्वेश्चन है यहाँ पर राजमोहन का, जहाँ पर इन्होंने पूछा Aew इंडिया में कब और कौन से चैनल पर देखने को मिलेगा। तो अभी तो इसको लेके कोई भी न्यूज़ अपडेट वगैरह नहीं कि Aew इंडिया में कब हमें देखने को मिलेगी, लेकिन कुछ टाइम पहले जैसे कि हमें पता चला था, मैंने आपको बताया भी था कि यहाँ पर Aew की बातचीत ज़रूर चल रही है इंडिया के साथ और हो सकता है Aew हमें इंडिया में देखने को मिलेगी, तो वो स्टार नेटवर्क यहाँ पर हो सकता है, क्योंकि उनकी स्टार के स्टार नेटवर्क के साथ ही बातचीत चल रही है। क्योंकि सोनी का तो हमें पता है, सोनी के ऊपर तो WWE का यहाँ पर कब्जा है, तो सोनी का तो कहीं से कुछ चांस नहीं है, तो स्टार नेटवर्क के ऊपर शायद हमें Aew देखने को मिलेगा। कब देखने को मिलेगी इसको लेकर अभी फिलहाल के लिए कोई अपडेट नहीं है। अगला क्वेश्चन है यहाँ पर माजिद खान का, जहाँ पर इन्होंने पूछा है भाई अगर एज रेसलमेनिया में यूनिवर्सल चैंपियन बन गए तो उसके बाद हमें एज वर्सेस सेथ रॉलिंस की फ्यूड देखने को मिल सकती है, क्योंकि यहाँ पर ये बोल रहे हैं सेथ रॉलिंस बेस्ट हील है स्मैकडाउन के ऊपर आफ्टर Roman Reigns. तो बिल्कुल यार इस चीज़ का पूरा सेंस है और पूरा यहाँ पर सेंस भी बनाएगा, क्योंकि सेथ रॉलिंस और एज की हमने पास्ट में हिस्ट्री देखी है, इनके बीच में क्या हुआ था वो हम सबको पता है, तो इनका मैच कहीं ना कहीं हमें पता है एक मैच आएगा ज़रूर। और एज अगर यहाँ पर यूनिवर्सल चैंपियन बन जाते हैं तो स्मैकडाउन के ऊपर कह सकते हैं अभी जो एज वर्सेस Roman Reigns की फ्यूड से इतना ज़्यादा मज़ा आ रहा है, उसके बाद ही हमें सेथ रॉलिंस और एज की फ्यूड से भी काफ़ी मज़ा आएगा, जो कि WWE शायद यहाँ पर बिल्डअप स्टार्ट कर सकती है अगर यहाँ पर एज चैंपियन बन जाते हैं, तो इस चीज़ का भी कह सकते हैं चांस है। अगला क्वेश्चन है यहाँ पर मनोज झा का, जहाँ पर इन्होंने बोला है भाई क्या आपको ऐसा लगता है कि Brock Lesnar silently WWE से रिटायर हो गए हैं, वो यूएफसी से पहले ही रिटायर हो गए और WWE में भी नहीं आ रहे, और बल्कि यहाँ पर वो नए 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 लुक्स के साथ स्पॉट किए जा रहे हैं और ऐसे लुक्स के साथ ऑफकोर्स विंस उन्हें WWE में नहीं आने देगा, तो क्या वो रेसलिंग से रिटायर हो गए हैं? तो भाई मुझे नहीं लगता कि WWE से Brock Lesnar यहाँ पर रिटायर हुए हैं। वो एक सीन है कि WWE के साथ वो अभी किसी भी तरीके की डील में नहीं है, तो इस वजह से वो अभी फ्री हैं। तो इस वजह से मुझे ऐसा लग रहा है कि शायद जो Brock Lesnar हैं अभी थोड़ी अपनी बाहर की कह सकते हैं अलग लाइफ यहाँ पर जीना चाह रहे हैं, इस वजह से वो WWE में भी नहीं आ रहे हैं और अलग अलग लुक्स के साथ वो हमें देखने को मिल रहे हैं। क्योंकि WWE के अंदर आएंगे तो फिर आपको पता ही है जो सुपरस्टार है उसको WWE से के हिसाब से यहाँ पर रहना पड़ता है, पूरा सब कुछ उसी के हिसाब से चलना पड़ता है। तो Brock Lesnar अभी डील में नहीं है, इस वजह से कह सकते हैं वो मज़े ले रहे हैं अपनी लाइफ के। और मुझे नहीं लगता कि Brock Lesnar अभी रिटायर हुए हैं, और ऐसे मुझे लगता नहीं है कि Brock Lesnar रिटायर हो जाएंगे, तो ऐसा मुझे बिल्कुल नहीं लगता। Brock Lesnar हमें WWE के अंदर वापस से देखने को ज़रूर मिलेंगे। अगला क्वेश्चन है यहाँ पर रसल गाइस का, जहाँ पर इन्होंने पूछा भाई आपके चैनल का मोनेटाइजेशन ऑन हो गया है, अगर नहीं तो कितना वॉच टाइम यहाँ पर बाकी है। तो भाई मेरे चैनल का मोनेटाइजेशन कंप्लीट हो चुका है, सब कुछ यहाँ पर कंप्लीट है। अगला क्वेश्चन यहाँ पर दर्शल मंदाविया का, जहाँ पर इन्होंने पूछा भाई फास्टलेन 2019 या फिर 2020, ऑनेस्टली बताना हो, साथ ही एलिमिनेशन चेंबर 2020 या फिर 2021। सबसे पहले यहाँ पर 2019 और 20, तो 2020 में तो फास्ट लेन हुआ ही नहीं था, 21 में अभी हुआ है। तो फास्ट लेन की बात करूँ तो 2019 को मैं यहाँ पर चूज़ करूँगा, क्योंकि उसके अंदर काफ़ी सारे अच्छे अच्छे मैचेस थे। उस टाइम पे फ्यूड का बिल्डअप काफ़ी अच्छा चल रहा था, सील्ड का हमने मैच देखा था जो कि लास्ट मैच हुआ था। तो फास्ट लेन 2019 को मैं चूज़ करूँगा। साथ ही एलिमिनेशन चेम्बर की बात है तो यहाँ पर मैं इस साल के 2021 के एलिमिनेशन चेम्बर को चूज़ करूँगा। अगला क्वेश्चन है यहाँ पर टेन गेमर का, जहाँ पर इन्होंने पूछा भाई क्या कभी फ्यूचर में WWE के मिड कार्ड टाइटल यूनिफाई हो सकते हैं। तो भाई मुझे नहीं लगता कि WWE यहाँ पर अपने जो मिड कार्ड चैंपियनशिप है उनको कभी यूनिफाई करेगी, और कहीं से भी सेंस बनता नहीं है, क्योंकि जो दोनों ही चैंपियनशिप है वो अलग अलग चैंपियनशिप है और दोनों की अलग अलग कह सकते हैं अपनी जगह वैल्यू है काफ़ी ज़्यादा। तो मुझे लगता नहीं कि WWE इन दोनों चैंपियनशिप को कभी यूनिफाई करेगी, और मुझे लगता है करना भी नहीं चाहिए। अगर किसी टाइटल्स को यहाँ पर यूनिफाई करना चाहिए तो वो अभी इस टाइम पर टैग टीम टाइटल्स जिनको WWE यूनिफाई कर दे तो वही काफ़ी आना सही है, क्योंकि टैग टीम्स WWE के पास है नहीं और दो दो चैंपियनशिप का फिर कोई मतलब नहीं है। तो मुझे नहीं लगता कि मिड कार्ड टाइटल कभी भी यूनिफाई होंगे और उनको होना भी नहीं चाहिए। अगला क्वेश्चन है यहाँ पर जैक the hover का, जहाँ पर इन्होंने पूछा है AEW future story line thoughts. तो अभी फ्यूचर की बात करें तो अभी करंट में हम देख रहे हैं जैसे कि पिनेकल और साथ ही इनर सर्कल की चल रही है, तो इनका बिल्कुल आगे चल के कोई मैच भी होगा। साथ ही स्टिंग और हम लैंस आर्चर का भी कहीं ना कहीं कुछ कनेक्शन देख रहे हैं। डेरबी एलन और साथ ही हमें स्कॉर्पियो स्काई का भी कोई मैच देखने को मिल सकता है, क्योंकि स्कॉर्पियो स्काई ने हील टर्न कर लिया था। तो काफ़ी सारी स्टोरी लाइन्स हैं। साथ ही हम ओमेगा, मॉक्सली, यंग बक्स, इन सबके बीच में कुछ ना कुछ देख रहे हैं। तो यही फ्यूचर स्टोरी लाइन्स हैं। बाकी अभी उनका पेपर भी तो काफ़ी ज़्यादा दूर है, तो तब तक पेपर भी आएगा तभी तक कह सकते हैं हमें कुछ और चीज़ें यहाँ पर पता चलेंगी। अगला क्वेश्चन है यहाँ पर सौरभ का, जहाँ पर इन्होंने पूछा भाई अगर तू रसल चैटर को ओवरटेक कर गया तो तेरा क्या रिएक्शन होगा, क्या कभी कर पाएगा, तो ऐसा इन्होंने पूछा है। तो भाई अगर ऐसा हो गया ना तो मेरा कुछ ऐसा रिएक्शन रहेगा,
अभी मजा आएगा ना भिड़ो। नानजी भाई बेलीची नागिन निघाली, मुन्ना भाई डोळा यायला लागला, बेलीची नागिन निघाली।
देख लिया भाई, मतलब मैं बिल्कुल पागल ही हो जाऊंगा अगर ऐसा हो गया तो। वैसे लगता नहीं है कि ऐसा होगा, ओवरटेक की बात अलग है, लेकिन उसके अगर रसल चैटर के हम बराबर यहाँ पर पहुंच जाएं तो काफ़ी मेरे लिए वो काफ़ी है ना बड़ी बात है। तो ओवरटेक करना तो पता नहीं है, लेकिन आप लोगों का यहाँ पर सपोर्ट रहा तो बिल्कुल हम उस लेवल तक तो ज़रूर पहुँच ही जाएंगे। अगला क्वेश्चन है यहाँ पर तेजस का, जहाँ पर इन्होंने पूछा भाई रियल क्राउड रॉ स्मैकडाउन में कब तक आएगा। तो भाई इसको लेके जैसे कि मैंने आपको बता ही दिया था कि WWE रेसलमेनिया के बाद भी यहाँ पर थंडर डोम ही चलाने वाली है, तो WWE के अभी तो कोई प्लान्स नहीं है कि रियल क्राउड को वो लेके आए।
और WWE अभी कह सकते हैं काफ़ी है ना सेफ्टी से चल रही है, जो कि काफ़ी हद तक कह सकते हैं सही भी है, लेकिन रियल क्राउड को बिल्कुल हम यहाँ पर मिस कर रहे हैं। और बाकी का हम सीन अभी रेसलमेनिया के अंदर देखेंगे, जो रियल क्राउड आने वाली है उसका क्या मतलब यहाँ पर रिएक्शन रहता है, इन सारी स्टोरी लाइंस फ्यूड चल रही है इन चीज़ों के ऊपर, तो उससे भी हमें काफ़ी सारी चीज़ें पता चलेंगी। और रियल क्राउड का अभी तो मुझे कोई चांस लग नहीं रहा है जिस तरीके से WWE काफ़ी कुछ अपडेट दे रही है। अगला क्वेश्चन है यहाँ पर जॉन सीना WWE फैन का, जहाँ पर इन्होंने काफ़ी सारे क्वेश्चन पूछे हैं। क्या Brock Lesnar Raw after Mania में रिटर्न करेंगे, because Raw after Mania is all about returns and surprises. तो बिल्कुल इस चीज़ का चांस है, और पहले तो हमें यही नहीं पता कि इस बार की रेसलमेनिया में वो आएंगे या फिर नहीं आएंगे। चांस तो देखो मुझे लग नहीं रहा है कि आएंगे या फिर नहीं आएंगे, लेकिन आप इस इस वाली वीडियो को देख सकते हो, इसमें मैंने सब कुछ डिस्कस करा है Brock Lesnar के रिटर्न को लेके कि वो कब आ सकते हैं, कैसे आ सकते हैं, WWE उनको कब लेके आ सकती है या फिर WWE को कैसे उनको लेके आना चाहिए, तो आप उसके लिए ये वाली वीडियो को देख सकते हो। अगला इनका क्वेश्चन है, अभी तक के मैच कार्ड को देख के क्या लगता है कि Wrestlemania 37 इस बार ग्रेट और अमेजिंग होगी, Wrestlemania 36 का कार्ड अच्छा है या अभी का? तो भाई अभी की मैं बात करूं तो WWE ने कह सकते हैं अभी एक दो हफ्ते में ही काफ़ी सारी चीज़ें काफ़ी कह सकते हैं अच्छी कर दी हैं, जैसे कि यूनिवर्सल चैंपियनशिप की जो स्टोरी लाइन है उसमें तो बिल्कुल मज़ा आ ही रहा है। साथ ही बात करें WWE चैंपियनशिप की तो उसका भी मैच अभी सिंगल सी सेट है, लेकिन पता नहीं है WWE उसमें क्या कुछ कर दे। बाकी जितने भी और मैचेज यहाँ पर सेट हुए हैं तो मैचेज हमें रेसलमेनिया के अंदर देखने मिल जाएंगे, लेकिन काफ़ी सारी ऐसी फ्यूड हैं जिनका बिल्डअप हमने उतने अच्छे तरीके से देखा नहीं है, जैसे कि रॉ वुमेन्स टाइटल है, रिया रिप्ली के साथ मैच मैच यहाँ पर सेट हो चुका है, मैच अच्छा हो जाएगा लेकिन उसका हमने कुछ बिल्डअप नहीं देखा। इसके साथ ही काफ़ी सारी और चीज़ें हैं, रिडल वर्सेस सीमस का मैच, टैग टीम टाइटल्स में इसमें ज़्यादा कुछ मज़ा आ नहीं रहा है, तो काफ़ी सारी चीज़ें। बाकी Wrestlemenia 36 में कंपेयर करूँ तो 36 का यहाँ पर बिल्डअप काफ़ी आना अच्छा था, उसको लेके पहले से हम हाइप थे। 37 के केस में ऐसा नहीं है, मैचेस शायद हमें अच्छे देखने मिल जाएंगे, Wrestlemania अच्छी चली आएगी, लेकिन पहले से जो इस बार का जो इंटरेस्ट है Wrestlemania को लेके पता नहीं क्यों अभी तक उतना नहीं है। कुछ ही कुछ मैचेज हैं जिसके लिए काफ़ी आना इंटरेस्ट है, लेकिन लग नहीं रहा है कि इस Wrestlemania इतना करीब आ चुका है, इतना बड़ा पेपर आ चुका है, क्योंकि सारे मैच ऐसा लग रहा है जल्दी जल्दी में यहाँ पर बुक किए जा रहे हैं, क्योंकि WWE ने इस बार फास्ट लेन को भी डाल दिया था, तो WWE के पास वैसे यहाँ पर टाइम काफ़ी कम बचा था। तो ये कुछ मेरा मानना है इसके बारे में। इन्होंने यहाँ पर और क्वेश्चन पूछे हैं जैसे कि Wrestlemania 32 और 33, तो यहाँ पर मैं 33 को चूज़ करूँगा, 29 और 31 तो 31। इन्होंने पूछा टॉप 5 बेस्ट Wrestlemania, तो टॉप 5 अगर मैं आपको बताऊं तो मैं यहाँ पर एजे स्टाइल्स से अंडरटेकर का मैच रखूंगा लास्ट ईयर का, Roman Reigns versus Brock Lesnar का Wrestlemania 31 का match, Undertaker versus Shawn Michaels का Wrestlemania 26 का मैच, साथ ही Randy Orton versus Batista versus Daniel Bryan का Wrestlemania 30 का मैच, और साथ ही नंबर 1 पे यहाँ पर मैं रखूंगा रॉक वर्सेस स्टोन कोल्ड का मैच Wrestlemania 17 का। तो ये मेरे कुछ टॉप 5 Wrestlemania मेन इवेंट्स हैं। इसके अलावा भी काफ़ी सारे और हैं, हमें पता है, जैसे कि सीना वर्सेस रॉक का मैच Wrestlemania 28 का। काफ़ी से आप लोग भी मुझे ऐसी टॉप फाइव की लिस्ट कमेंट करके बता सकते हो। अगला क्वेश्चन है यहाँ पर पंकज कुमार का, जहाँ पर इन्होंने पूछा फील्ड का जो न्यू कैरेक्टर है वो क्या अनबीटेबल हो सकता है? तो हाँ, WWE ऐसा चाहे तो यहाँ पर WWE कर सकते हैं। जो गलती WWE ने पुराने वाले फील्ड के साथ करी कि उनको गोल्डबर्ग से हरवा दिया था, तो WWE चाहे तो नए फील्ड को यहाँ पर अनबीटेबल रख सकती है, क्योंकि नया वाला जो फील्ड है वो दिखने में भी पहले से काफ़ी ना खतरनाक दिख रहा है, तो उसको कह सकते हैं हरा पाना काफ़ी ना मुश्किल है। तो WWE अगर इस चीज़ को यहाँ पर दिखाती है तो कह सकते हैं काफ़ी ना सही लगेगा। तो बिल्कुल मुझे यहाँ पर लग रहा है वो अनबीटेबल हो सकता है। और वही सवाल है कि फील्ड को आगे चल के कौन हराएगा, वो भी काफ़ी बड़ा सवाल है। तो WWE चाहे तो ऐसा कर सकती है अगर WWE पुरानी अपनी गलतियों को यहाँ पर सुधारना चाहती है तो। तो बस यही थे इतने सारे आपके क्वेश्चन, यही थी आज की Q&A वीडियो। काफ़ी सारे क्वेश्चन का मैंने आंसर यहाँ पर करा, जिनका क्वेश्चन नहीं यहाँ पर पिक हुआ है तो नेक्स्ट Q&A वीडियो में हम देखेंगे, वरना कमेंट्स में आप मुझे पूछ सकते हो, मैं वहाँ पर आपका रिप्लाई कर दूंगा। तब तक के लिए इस वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना और साथ ही शेयर भी कर देना। Q&A वीडियो पे जितनी ज़्यादा लाइक्स आती हैं काफ़ी मज़ा आता है, तो जल्दी से दबा के लाइक करो इस वीडियो को, साथ ही शेयर भी कर देना और चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। जो भी चैनल पर नया पहली बार वीडियो देख रहा है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, साथ ही उस बेल आइकन को दबा लेना जिससे आपको आने वाली वीडियोज़ के नोटिफिकेशन मिलते रहें। तो आज फिर तब तक के लिए ध्यान रखें अपना, अपने परिवार का। तब तक के लिए मैं कहता हूँ गुड बाय।